तो पिछले Part में हमने देखा था कि मुयान ने सेवन स्टार सेक्ट के वो दोनों मास्टर को हरा दिया था, लेकिन अब उसे भी ये बात पता थी कि आने वाला खतरा और ज्यादा बड़ा होने वाला है, इसलिए वो अपने फॉर्मेशन को और स्ट्रॉन्ग करने में लग जाता है। अब इस Part को स्टार्ट करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही इस वीडियो को बिल्कुल एंड तक देखिएगा। तो अब इस Part के स्टार्टिंग में हम देखते हैं कि रियुक, जिसे हमने अभी तक स्पिरिट क्लेन के एक पावरफुल स्पिरिट किंग की तरह देखा था, क्योंकि कुछ एपिसोड पहले उसने मुयान को कड़ी टक्कर दी थी, तो अब वो एक जगह पर एंटर करता है जहां पर हम देखते हैं कि कुछ एनर्जी फैली हुई है, जो कि कोई और नहीं बल्कि स्पिरिट क्लेन के हाई लेवल मास्टर्स थे। अब रियुक आते ही सबसे पहले उन्हें प्रणाम करता है, फिर उसके बाद उन चारों में से एक हाई लेवल मास्टर उससे कहते हैं कि रियुक, तुम्हें सेंट्रल चाइना की फाइट में लीड कर रहे थे ना, तो वहाँ की क्या खबर है। अब इस पर रियुक उनसे कहता है कि मास्टर सब कुछ सही चल रहा था, लेकिन तभी फेदर इमोर्टल सेक्ट के मास्टर ने वहाँ पर आकर सब कुछ खराब कर दिया, और वैसे भी वो बहुत ज्यादा पावरफुल है, इसलिए हम फाइट बैक भी नहीं कर पाए। अब वही हाई लेवल मास्टर दूसरे हाई लेवल मास्टर से कहते हैं कि आपका स्पिरिचुअल हेवनली स्टीमर चोरी हो गया है ना, जिस पर वो हाई लेवल के मास्टर कहते हैं कि हाँ, लेकिन जिसने भी उसे चुराया है मैं उसके टुकड़े टुकड़े कर दूंगा। अब इसके बाद रियुक उन मास्टर्स को बताता है कि क्लाउड अलायंस के ओल्ड मास्टर मुयून ने एक फॉर्मेशन बनाया था जिससे वो लोग हेवनली फ्लाइंग फॉर्मेशन कहते हैं। अब पहले ही उसे पार करना बहुत ज्यादा मुश्किल था, लेकिन अब तो उन्होंने हेवनली वेपन्स को भी उसमें ज्वाइन कर लिया है, जिसकी वजह से उसकी पावर अब और ज्यादा बढ़ चुकी है। लेकिन अब इस पर वो पहले मास्टर कहते हैं कि इससे अब कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि इस बार हम खुद अटैक करने के लिए जा रहे हैं। अब इस पर वो फोर्थ नंबर पर खड़े मास्टर से कहते हैं कि इस बार हम पक्का वो स्पिरिचुअल हेवनली स्टीमर भी वापस ले लेंगे। अब रियुक उनसे कहता है कि शायद उस फॉर्मेशन को ब्रेक करने में कोई और भी है जो हमारी मदद करना चाहेगा। अब इसके बाद सीन चेंज हो जाता है और अगले सीन में हम चियाओ होली Land को देखते हैं, जहां पर सभी लोग डर कर भाग रहे थे। उसके बाद हम उसी हर्ट को देखते हैं जहां पर चियाओ होली Land की ओल्ड मास्टर कल्टीवेशन कर रही थी। अब जैसा कि हमें पता है कि वहां पर वो सील भी है जो कि उस जगह को सीधा सेवन स्टार सेक्ट से कनेक्ट करती है। तो उस जगह पर हम देखते हैं कि वो तीनों सेवन स्टार सेक्ट के मास्टर आकर खड़े हुए थे। अब दो को तो आप पहचानते ही हैं, एक जिंगपिंग और एक उसका बड़ा भाई। वैसे वो तीसरा भी वही का एक पावरफुल मास्टर है, साथ ही वो उनका भाई भी है। अब वहाँ पर जिंगपिंग कह रहा था कि किसी ने भी कभी सोचा ही नहीं होगा कि हम लोग फिर से आ जाएंगे। तभी दूसरा मास्टर कहता है कि हाँ, हमारे सेवन स्टार सेक्ट की रिवाइवल पावर की वजह से कि हमें दूसरा चांस मिला है, इसलिए इस चांस को हम वेस्ट नहीं जाने देंगे। अब हम फ्लैशबैक का वो सीन देखते हैं जहाँ पर जिंगपिंग और उसका भाई बुरी तरह से हार कर पड़े हुए थे, लेकिन तभी वो तीसरा वाला भाई वहाँ आता है और चुपचाप किसी को पता लगे बिना उन्हें उठाकर ले आता है। और अब जिंगपिंग कहता है कि मुयान, मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं, और इसके बाद वो वहाँ से सीन चेंज हो जाता है। अब अगले सीन में हम पहुंच जाते हैं क्लाउड सिटी के अंदर, जहां पर मुयान खड़ा हुआ था। अब तभी वहां उसके पास याओ, यूनन और जिया आ जाती है। अब वो मुयान को बताती है कि ईस्ट क्लाउड सिटी को पूरी तरीके से घेर लिया गया है, साथ ही इस बार का अटैक और ज्यादा पावरफुल है। अब ये सुनकर मुयान थोड़ा घबरा जाता है और कहता है कि अब हमें भी फाइट के लिए तैयार होना पड़ेगा, साथ ही उन्हें मुंह तोड़ जवाब देना होगा। लेकिन अब ये भी है कि हम अकेले फाइट नहीं कर सकते, इसलिए एल्डर बियोशी से भी बात करनी होगी, क्योंकि इस बार उन्हें भी लड़ाई में हमारे साथ देना होगा। अब मुयान उन तीनों को कहता है कि तुम जाकर तीनों एक्सट्रीम हॉल से उनके सपोर्ट के लिए कहो, लेकिन तभी ये सुनकर याओ आगे आती है और मुयान से कहती है कि तुम हम लोगों को यहाँ से दूर भेजकर अकेले ही सबको संभालना चाहते हो ना।
लेकिन मुयान उसे समझाता है और कहता है कि अचानक से तुम्हें क्या हो गया है, इतने तबाही भरे माहौल में तुम ऐसे कंफ्यूज कैसे हो सकती हो? आखिर तुम्हें बताओ, हमारे यहाँ पर जो हेवनली फ्लाइंग फॉर्मेशन है वो इतना स्ट्रॉन्ग तो है कि अगर सब मिलकर भी उस पर अटैक करते हैं तो भी वो आधे दिन से पहले टूट नहीं सकता, और आधे दिन में तो हम तीनों वहाँ पर पहुंचकर वापस भी आ जाएंगे। लेकिन अब यह इस बात पर भी संतुष्ट नहीं लग रही थी, तो मुयान उसे कहता है कि अरे हे भगवान, तुम्हें मुझ पर बिल्कुल भरोसा नहीं है क्या? अब तुम ही सोचो, अगर ये हेवनली फ्लाइंग फॉर्मेशन नहीं होता तो मैं खुद ही नहीं चला जाता, मुझे तुमसे कहने की जरूरत ही नहीं पड़ती। और तुम्हें क्या लगता है कि मैं यहाँ से भाग जाऊंगा? तो याओ कहती है कि नहीं, मैं भागने की बात नहीं कर रही थी, लेकिन वो तुम हीरो बनने के लिए अकेले ही उनसे लड़ने चले गए तो? इस पर मुयान कहता है कि नहीं, ऐसा नहीं है, इस बार ये फाइट पहले जैसी नहीं है, अब हमें बहुत से पावरफुल निर्वाणा लेवल के लोगों से लड़ना होगा, इसलिए मैं कोई भी रिस्क नहीं लूंगा और ना ही किसी भी तरीके का गैम्बल खेलूंगा, हमें सब कुछ प्लानिंग के साथ ही करना होगा। अब याओ कहती है ठीक है, तुम कहते हो तो मैं मान लेती हूँ। और अब इतना कहकर वो मुयान के हाथ पर अपनी पावर से एक इनविजिबल डोर बांध देती है। साथ ही वो कहती है कि इससे मुझे तुम्हारी सेंस होती रहेगी और मुझे पता चलता रहेगा कि तुम कहाँ हो, और अगर तुम्हें कुछ भी गड़बड़ करने की कोशिश की तो मेरे आने के बाद तुम्हें बहुत मार खानी पड़ेगी। अब वही जिया भी इस अटैक की वजह से थोड़ी दुखी लग रही थी। फिर इसके बाद मुयान उन तीनों से कहता है कि तुम तीनों को जल्द से जल्द यहाँ से निकलना चाहिए, क्योंकि अगर स्पिरिट क्लेन या फिर सेवन स्टार सेक्ट यहाँ पर आ गया तो यहाँ से निकल पाना बहुत मुश्किल हो जाएगा। अब मुयान की बात मानकर वो तीनों वहाँ से चली जाती हैं, लेकिन उनके जाते ही वहाँ पर मास्टर बियोशी आ जाते हैं। अब आते ही वो मुयान से कहते हैं कि ब्रदर मुयान, तुम कभी हार नहीं मानते, ये बात बहुत अच्छी है, पर तुम पूरी तरह मुयून जैसे नहीं हो, और ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि वो तो गर्ल्स के सामने हार मान जाता था, लेकिन तुमने उन्हें अपनी बात मनवा कर भेज ही दिया। लेकिन अब मुयान इस पर कुछ भी रिएक्ट करने के बदले उन्हें बताता है कि मुझे बहुत ज्यादा डर लग रहा है, साथ ही मुझे नहीं लगता कि मैं अब आगे और इसे कंटिन्यू कर पाऊंगा, क्योंकि आप ही देखिए सेवन स्टार सेक्ट के वो तीनों मास्टर्स और साथ ही साथ स्पिरिट क्लेन के वो चारों पावरफुल लोग, वो सभी ही नाइन लेवल ऑफ निर्वाणा से बहुत आगे तक हैं, इसलिए मुझे नहीं लगता कि उन्हें रोक पाना इतना आसान होगा। अब मैं भी मानता हूँ कि अपना heavenly flying formation powerful weapon से मिलकर बना है, लेकिन फिर भी मुझे नहीं लगता कि मैं उन्हें ज्यादा देर तक रोक पाऊंगा। अब मोयान की पूरी बात सुनकर मास्टर से कहते हैं कि एक बार तुम खुद ही सोचो कि अगर इस लड़ाई में मैं मारा गया और मरने के बाद मैं मोयून से मिला तो मैं उसे क्या शक्ल दिखाऊंगा। सीधी बात यह है कि तुम इतनी नेगेटिव बातें मत करो, क्योंकि मैं तो तुम्हारे साथ देने को और किसी से भी लड़ने को हमेशा तैयार हूँ। अब ये सुनकर मोयान से कहता है कि विंग, आप मेरे सबसे अच्छे भाई हो। अब ये सुनते ही मास्टर बियोशी बहुत ज्यादा शौक हो जाते हैं, क्योंकि इस नाम से सिर्फ उन्हें मुयून ही बुलाता था और अब उन्हें मुयान के अंदर मुयून की शक्ल भी दिखने लगती है। फिर वो मुयान से पूछते हैं कि आखिर तुमने अभी अभी मुझे क्या कहकर बुलाया था, लेकिन इस पर मुयान उन्हें कोई जवाब नहीं देता और वहाँ से चला जाता है। अब मास्टर उड़कर उसके पीछे पीछे चले जाते हैं। फिर इसके बाद हम देखते हैं कि वो फॉर्मेशन के कॉर्नर पर आ गए थे, जहाँ पर वो चारों स्पिरिट क्लेन के हाई लेवल मास्टर्स ऑलरेडी खड़े हुए थे। साथ ही वो अटैक करने के लिए पूरी तरह से तैयार थे। लेकिन अब इसी के साथ ये Part यहीं पे खत्म हो जाता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज इसे शेयर कर दीजिएगा और लाइक भी कर देना और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।